दोस्तों आपको सबसे पहले अपने ब्राउज़र में लिखना है beneficiary dot N H A dot G O V dot in. जैसे आप सर्च करेंगे उसके बाद आपको इस प्रकार से डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप डायरेक्ट ही वहां इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देखिए आपको बेनिफिशरी पर टिक मिलेगा और अगर आप ऑपरेटर हैं तो ऑपरेटर पर क्लिक करेंगे। फ़िलहाल दोस्तों मैं बेनिफिशरी के बारे में बात करना करना चाहता हूँ, जैसे कि हर एक व्यक्ति अपने मोबाइल से ही अपना जो आयुष्मान कार्ड है वो डाउनलोड करे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और उसके बाद आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो चलिए मोबाइल नंबर डालकर वेरीफाई पर क्लिक कर लेते हैं और एक ओटीपी आएगा, आपको उस ओटीपी को डालना है और यहाँ लॉगिन बटन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर लॉगिन हो जाना है। अब दोस्तों हमने मोबाइल नंबर को एंटर कर दिया है और जो ओटीपी है वो हमारा आ चुका है। अब ओटीपी को आपको इस बॉक्स में एंटर कर लेना है। अब दोस्तों ओटीपी डालने के बाद आपको इस कैप्चा को इस बॉक्स में एंटर करना है और लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको अपना स्टेट को सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद जो स्कीम है ऑटोमेटिक आ जाती है। उसके बाद दोस्तों आपको डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना होता है, जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करने के बाद अब आपको आगे ऑप्शन मिलेगा सर्च बाई। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन कुछ निकल कर आ जाते हैं। यहाँ पर देखिए फैमिली आईडी, आधार नंबर या नाम के माध्यम से आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं या यहाँ से अपना आधार कार्ड को बना सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ डाउनलोड करने के बारे में। तो दोस्तों चलिए मैं अपने आधार कार्ड से डाउनलोड करने वाला हूँ। तो आधार नंबर आधार नंबर को सिलेक्ट करेंगे। अब आधार नंबर यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा सर्च बटन का, उस पर हम सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आप देख रहे हैं कि आपके सामने जो बेनिफिशरी है वो सर्च होकर आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये जो बेनिफिशरी हैं हमने अपने आधार कार्ड से सर्च किया है। अगर आपके पास आपका राशन कार्ड नंबर है तो दोस्तों आपको अपने राशन कार्ड नंबर से इसे सर्च कर सकते हैं। अब उसके बाद दोस्तों जो भी कार्ड आपके बने हुए हैं तो यहाँ पर देखिए कार्ड स्टेटस देखने को आपको मिल जाता है। तो कार्ड स्टेटस में आपको देखिए सबसे पहला जो सबसे पहला नाम नाम आपको देखने को मिलेगा। देखिए सबसे पहला नाम में ऊपर लिखा है जैसे ई के वाई सी स्टेटस वेरीफाइड दिखा रहा है और कार्ड स्टेटस अप्रूव्ड दिखा रहा है। और उसके बाद देखिए दोस्तों एक्शन के नीचे आपको एक डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पर जहां पर तीर लगा हुआ है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
अब दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से पेज आ जाएगा। अब आपको अपना आधार कार्ड को वेरीफाई करना है और उसके बाद ओटीपी डालना है और ऑथेंटिकेशन पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे अब आपके सामने इस प्रकार से पॉपअप निकल कर आ जाता है। आपको यहाँ टर्न ऑफ कंडीशन पर क्लिक करना है और अलाउ पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पर अपना ओटीपी डाल दिया है। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा ऑथेंटिकेट, आपको ऑथेंटिकेट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आप देख रहे हैं कि आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऊपर मिलेगा आपको यहाँ पर डाउनलोड कार्ड और उसके बाद डाउनलोड कार्ड का एक ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपल डाउनलोड कार्ड पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर जिनका कार्ड डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आपको टिक करना है। अब थोड़ा सा वेटिंग करना होगा आपको, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग करने के बाद लोडिंग लेने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। अब आप दोस्तों देखेंगे कि कार्ड व्यू आपका यहाँ पर जो कार्ड है वो देखने को मिल जाता है, आपकी फैमिली आईडी भी देखने को मिल जाती है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे यहाँ पर एक डाउनलोड का बटन दिया हुआ है। यहाँ पर आप अपना आयुष्मान कार्ड जो है डाउनलोड बटन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों सिक्योरिटी की वजह से मैंने थोड़ी सी जो डिटेल है वो हेड करके रखी है। तो चलिए हम यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर देते हैं, जो कि हम अपना आयुष्मान कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकें। आप दोस्तों जैसे ही आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे अब आप देखेंगे कि जिनका हम आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं उनका नाम आ जाता है और उसके बाद डाउनलोड अगेन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो आयुष्मान कार्ड है दोस्तों इस प्रकार से डाउनलोड होकर आपके सामने आ जाता है। अब आपको इसे प्रिंट कर लेना है या जो भी चाहें जैसा भी चाहें आप प्रिंट करके रख सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से आप अपना आयुष्मान कार्ड अपने मोबाइल के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल आयुष्मान कार्ड कई प्रकार से डाउनलोड किए जाते हैं। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर जो नई वेबसाइट अभी जल्दी से न्यू वेबसाइट अपडेट अपडेट हुई है, नई वेबसाइट भी जारी की है, तो उसी के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इससे अपना आयुष्मान कार्ड किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे और भी आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले मिलते रहें। दोस्तों फिर मिलेंगे नए वीडियो।